Hello everyone, welcome to the Allusion. The Allusion के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे बीमा बांस या भीमा बांस के बारे में। साथ ही हम लोग पढ़ने वाले हैं national bamboo mission के बारे में। हाल ही में ये चर्चा में रहा है क्योंकि तमिलनाडु के कोयम्बटूर में एक कृषि विश्वविद्यालय है और इसी विश्वविद्यालय के परिसर में इस बीमा बांस से एक oxygen park को बनाया गया है, डिज़ाइन किया गया है, इसलिए ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहा है। तो ये जो पार्क बनाया गया ये करीब डेढ़ एकड़ ज़मीन पर बनाया गया है और चूंकि ये पार्क जो बनाया गया है ये सिर्फ और सिर्फ बांस से बनाया गया है। जो बांस इसमें उपयोग में लाया गया है वो है बीमा बांस और बीमा बांस की जो प्रजाति है यह है बम्बूसा बालकोवा। बम्बूसा बालकोवा का एक ये क्लोन है बीमा बांस। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये बांस उच्च उपज देने वाली प्रजाति है, साथ ही साथ ये सबसे अधिक तेजी से बढ़ने वाले पौधे में से एक है। बताया ये जा रहा है कि ये एक दिन में करीब डेढ़ फीट की लंबाई तक ये बढ़ जाता है, तो इसलिए ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है। आपने बचपन में जनरल नॉलेज की किताब में पढ़ा होगा कि सबसे स्पीड से बढ़ने वाला वृक्ष कौन सा है, तो ये होता है बांस। लेकिन अब ये चीज़ कहना गलत हो जाएगा क्योंकि बांस को हम लोग अब वृक्ष की श्रेणी में नहीं रखते हैं, अब इसको घास कर दिया गया है क्योंकि एक तो ये तेज़ी से बढ़ जाता है और इसको उपजाना बहुत ज़्यादा कठिन नहीं है, इसकी खेती की जाती है। जब सरकार ने मना किया कि आप पेड़ नहीं काटेंगे, पेड़ काटना गुनाह है, उस समय बांस की भी कटाई पर रोक लग गई। क्योंकि इसकी खेती की जाती है, जैसे कि आपको पता है कि ये बहुत ज़्यादा तेज़ी से बढ़ता भी है, तो इसकी कटाई पर रोक लग गया और काफ़ी ज़्यादा नुकसान भी लगने लगा। चूँकि बांस का बहुत सारा ऐसा काम है जिसमें हम लोग इसको उपयोग में लाते हैं, तो आखिर इस चीज़ को फिर से अपने जगह पर लाएं कैसे? तो सरकार के द्वारा ये किया गया कि बांस जो है इसको वृक्ष की श्रेणी से हटा करके घास की श्रेणी में, मतलब ग्रास की श्रेणी में इसको रख दिए, ताकि इसको अब काटे उपजाए, अब इससे कोई कोई क्षति नहीं है, आप इसको आराम से खेती कर सकते हैं और इसको काट करके बाजार में बेच सकते हैं। तो खैर वो टॉपिक हम लोग कभी और डिस्कस करेंगे, लेकिन हम लोग यहाँ पर जानते हैं बीमा बांस के बारे में। बीमा बांस की जो विशेषता है इसमें यह है कि जब बीमा बांस विकसित होता है तो ये लगभग करीब 300 किलो oxygen को प्रोड्यूस करता है और 80 टन कार्बन डाइऑक्साइड को सिंक करता है, अवशोषित करता है। अन्य विशेषताओं में देखें तो बांस चूंकि एक फसल के रूप में इसको उगाया जाता है, तो इस बांस की खासियत है कि इसको एक बार बोया जाता है, बाकी आप इसको बार-बार नहीं भी बोएंगे तो आपके लिए ये फिर से उतना ही बांस प्रोड्यूस करके देने वाला है।
तो इसलिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और यदि इसकी एनर्जी की बात करें, देखिए इसको एनर्जी से भी तोला जा रहा है। बीमा बांस की जो कैलोरी मान है ये कोयले के बराबर है। अब कैलोरी मान क्या होता है? कैलोरी मान ये होता है कि आप एक ग्राम ईंधन को पूर्ण रूप से दहन करने के बाद जो आपको उष्मा मिलती है वो होता है कैलोरी मान। तो यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि एक ग्राम कोयले को जलाओ या फिर बीमा बांस को जलाओ, एक ग्राम का बीमा बांस को जलाओ, दोनों में बराबर ही कैलोरी मान का ताप मिलेगा, ऊर्जा मिलेगा। तो इसलिए ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है आपके परीक्षा के लिए। साथ ही साथ हम लोग बात करते हैं national bamboo मिशन के बारे में। देखिए इस मिशन की शुरुआत की गई थी 2018-19 में। 2018-19 में इसको लॉन्च किया गया था और ये वर्तमान समय में 21 राज्यों में लागू है। इस योजना के तहत जो किसान बांस की खेती करते हैं उसको बढ़ावा देने के लिए प्रति पौधा 120 रुपये आर्थिक मदद देने की बात की गई है। और इस मिशन के तहत हर एक जिले में एक नोडल अधिकारी भी नियुक्त किया गया। अब नोडल अधिकारी जो है इसका काम क्या है, यदि आप इस चीज़ की खेती करना चाहते हैं तो आप जाकर उस अधिकारी से मिल सकते हैं और आप जहां आपको आपके खेती से रिलेटेड आपको परामर्श मिल जाएगा। तो ये है national bamboo मिशन। इसको प्रधानमंत्री नेशनल bamboo योजना के भी नाम से जानते हैं, पीएम national bamboo mission के भी नाम से इसको जाना जाता है। तो मैं आशा करता हूं कि ये टॉपिक आपको समझ में आया होगा, बहुत ज़्यादा लंबा टॉपिक नहीं था। यदि आपको ये वीडियो हेल्प करता है तो आप वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you for listening, God bless you all.